आपने 1956 के बाद बावा साब के बाद में ये कसम खाई है कि इसको प्रवुद्ध भारत बनाएंगे तो बनेगा तबी जब बुद्ध का वीडियो कैसे बनाएं बहुत सारे जो नर और नारी हैं उनकी एक्षा है कि वो भी धम प्रचार और प्रचार में अपना योगदान दें कुछ कोशिस करते हैं कुछ कोशिस करती हैं फेस्बुक पे लिया वार्टसेप पे अपने आर्टिकल लिया अपना लेख या दोचाल लाइन डालके या लाइक करकर कई लोगों से मेरी बातचीत हुई कई महिलाओं से मैंने चैर पर बातचीत की वो जिजखते हैं महिलाएं जिजखती हैं लोग भी जिजखते हैं उनको इस बात की जिजखती है कि हमारी आवाज कैसी होगी हमारा चेहरा कैसा होगा हम कैसे लगेंगे अच्छे लगेंगे या नहीं लगेंगे उनको इस बात की चिंदा नहीं है कि जो content यानि जो सार और जो सामेगरी वो जानते हैं वो लोगों तक पहुँचाने का काम बहुत ज़्यादा महर्पून है और बहुत ज़्यादा अच्छा है उनको अपने जो experience है उससे बड़ी दिक्कत है कि हम कैशे लगेंगे कैशे नहीं लगेंगे तो मेरा यहाँ उन सभी लोगों के लिए एक सुझाब है कि आप अपना mobile उठाइए अगर आपके पास camera है तो camera उठाइए एक कमरे में आप बैठ जाएए पीछे कोई अच्छा सा पर्दा या कोई सिनरी या कोई बढ़िया सी दिवार चुन लीजिए वहाँ अपना इस्टू लेके बैठ जाएए और कमरे की लैट जला लीजिए अपना mobile कहीं टेबल का दख लीजिए या एक इस्टेंड मंगा लीजिए 500-700 रुपे का इस्टेंड आ जाता है माइक कैमरे का काम कर जाता है चाहें तो separate माइक की मंगा सकते हैं वो यूटूब पर आप पता कर लेगे आपको जो भी knowledge है जो भी ज्यान है क्योंकि बहुत सारे जो लोग हैं मेरी पाचित होई तो उन्होंने कहा जी के अभी तो हम सीखी रहें बूरे रोगे हैं वो लोग मगर उनमे इतना confidence नहीं आया वो कहते हैं जी अभी तो हम सीखी रहें अरे भाइ मरते मरते तक भी सीखते रहोगे तो सिखाओगे चाप फिर ये बड़ेगा कैसे आपने दस नी क्लास तक का सीख लिया आपनों धम हम इसको क्लास में ले लेते हैं एं-दो,ती,चार,पांछे जैसे के क्लास होती हैं तो आपने बच्चों के लिए उनके इसाफ से बनाएगे ना लोगों के दिवान में क्या है हम जब धम बनाएंगे तो perfection होना चाहिए और कोई विद्वान हमारा वीडियो सुने तो कहे जी बहुत बढ़िया वीडियो बनाएगे भाई विद्वानों के लिए मत बनाएगे विद्वानों के लिए तो भगवान बुद्ध बनाके जा चुके हैं वो सब है जो धुरंदर है जो धम धर है बिसिकलिए धम धर से धुरंदर बना है जो धम धर है उनके लिए कुछ गाके बनाइए, कुछ दोहों में बनाइए, कुछ पन में बनाइए, कुछ गजल में बनाइए, कुछ गीत में बनाइए, कुछ फोटो में बनाइए, पिरिशन पंसील के साफ से बनाइए, कुछ सुन के बनाइए, अगर नहीं आता है तो किसी का वीडियो देख लीजि अपनी आवाज में उसको डाल दीजिये बनाकर किसी रेफ्रेंस की और संधर्व की चिंदा ना करें रेफ्रेंस और संधर्व सचे लोगों को जवतनी पड़ती है उनकी सारी बात ठीक होती है किताबें कुछ authentic हैं, कुछ authentic नहीं है थोड़ा कुछ गलत होगा, वो जो लोग comment देंगे उसमें ठीक ठीक होड़ता चला जाएगा दो-तीन वीडियो में आपको इसकी आदफ पड़ जाएगी कि कैसे वीडियो अच्छा बनता है, कैसे नहीं बनता है हर वीडियो, पहली वाली वीडियो से जो अगली वीडियो होगी, वो इंप्रूव्ट होगी वो पहले से ज़्यादा अच्छी और बैतर होगी इसनियों सटरने के आप सकता नहीं है मगर यह सोच के कि हम आज बनाएंगे, कल बनाएंगे पता नहीं कैसी बनेगी, कैसी बनेगी, यह हमारा काम है या नहीं है हमें क्या जोपड़ी है अगर आप ऐसा सोचते रहेंगे, या टरते रहेंगे, या चचचते रहेंगे या शर्माते रहेंगे और फिर आप कहेंगे कि प्रबुद भारत हो जाए प्रबुद भारत हो जाए तो प्रबुद भारत बनाने के लिए कोई अंतरिक से लोग नहीं आने वाले है और आपके पास इतने पैसे नहीं है कि आप फेस्टूक पे और यूटूब पे तरहादन अपना परचार कर सकें या किताब में में अपना दे सकें इतना पैसा नहीं आपके पास नहीं आप ही को महरत करनी पड़ेगी आपको ही पचातना पड़ेगा आपको ही पचातना पड़ेगा जैसी भासा आती है जैसा बोल सकने हैं जिस भी भासा में, जिस भी लेंगुज में जिस भी तरीके से कोई से कपड़े पैन कर चाहे कपड़े प्रैस है या नहीं है चाहे बाल आपके बेतर पीम है या नहीं है कोई फ़र्ट नी पड़ता आपके सब थोड़े टेड़े मेड़े होने उससे कोई दिक्र नी पड़ता आप एक बार लूट कीजिए आपको दरसक नहीं मिलें के सुरूम है क्योंकि यहां दर्सकों को लाने में बहुत महत करनी पड़ते हैं तो आप उसको कॉपी कीजिए, पेश्ट कीजिए, विस्तारों को भेजिए, लोगों से रिक्वेश्ट कीजिए कि मेरा वीडियो है, उसको शेर करें, या आप सब्सक्राइब परें, या देखें उसको कम यह बनाएं मेरी, ठकिये मत, सो-दोसो वीडियो बनाने के बाद में दर्सक मिलने आरम होते हैं सौ दो सो वीडियो बाटा पता भी जलता यूटूब पता है कि कहां आई और कहां चिलेगे रोज एक वीडियो बनाने का एर्फेज डालिए आराम से वीडियो बनाईए एक वीडियो बनाएंगे तो दो के सब्जेक्ट अपने आप मिल जाएंगे सबी विस है पर वीडियो बनाईए खाली बुद्पनी, महापुरुसें, अमबिटर पर बनाईए जोती वफलेर बनाईए, नाम देप बनाईए जितने भी संत हैं, कबीर हैं, उन पर बनाईए घर्लू सज्जेक उठाईए और कुछ नहीं तो आपने खीर कैसे बनाते हैं, उसके उपर बनाईए सब्जी कैसे बनाते हैं, उसके उपर बनाईए जो आपको आता है, वो से खाईए आपने कुछ दिन में खास देखा, वो बताईए किसी मीटिंग सवा में गए, उसके वारे बताईए गर में किस तरह से वेवार होता है, किस तरह से हम गरीबी की तरफ जाते हैं, किस तरह से हम अपनी गरीबी दूर कर सकते हैं, उसके वारे मताईए आपने कोई गंदी आदत छोड़ी है तो उसके वारे मैं वीडियो बना दीजिए कि यह मैंने गद्या दखी यह मने छोड़ दी, इसका यह वीडियो ऐसे मैंने छोड़ी, वो लोगों का बेना बन जाएगा, आपने कोछ अचीव किया है, अचीवमेंट है, आपकी उसका फोटो बनाएए, उसका वीडियो बनाएए, उसे डालिए, इसके अलावा आपने आउ लंगर डालते हैं, लंगर को एंकर बोलते हैं, तो एंकर आप डालेंगे, नेट पर सच करेंगे एंकर, तो एंकर एक ऐसी साइट है, कि वहाँ आप ओडियो कोई भी बना कर मोबाइल से ही, खाली आप बोलेंगे, वो वहाँ लोड हो जाएगा, वह पूरी दुनिया में चला जाएगा, वह एपल पॉर्डकार्ट पे, कूगल पॉर्डकार्ट पे, ब्रीग पे, स्पोर्टिफाई पे, सभी जितने भी जो ओडियो की सर्विस देने वाले लिंक हैं, उन सब पे चला जाता है, और वो free of post है, कोई पैसमी है, आगे आने वाला समय वीडियो का नहीं रहेगा, आडियो का रहेगा, इसलिए आडियो बढ़ाना सीखें, आडियो और भी आसान है, इसमें तो आपको चेहराग नहीं दिखाना है, आप बैठे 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 बैडरूम के अंदर बीस आडियो एक घंटे में बना सकते हैं, किताब पढ़ेंगे, उसका भी आडियो बन जाएगा, मालो आपने धमगी कोई किताब पढ़िये, उसी को लोड़ कर दिया आपने, कहना हमाद है यह है कि कोई धमगी धमपूरी दुनिया में चर्चा में हैं, तो भारत में सबसे ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि जगत गुरू तो यहां हैं बगवान बुद्ध और उनकी अनुयाई आप हैं, क्योंकि आपने 1956 के बाद, बाबा साब के बाद में यह कसम खाई है कि इसको प्रवुद्ध भारत बनाएंगे, तो बनेगा तबी, जब आपको इसकी एक कड़ी बनेंगे, जब आप इससे जुड़ेंगे और आप इसको प्रचार में आगे बढ़ाएंगे, वही बढ़ता है आज के समय में, जो प्रचार करना जानता है अपनी चीजों का, अगर आप मार्केटिंग या प्रचार करना नहीं जानते हैं, धमकार बुद्ध का, बेसक धम और बुद्ध बहुत अच्छा है, दुनिया में सबसे अच्छा है, मगर बिना प्रचार के और बाकी जो प्रचार हैं, वो इसको दबा देंगे, या इसको बदल देंगे, या इसको गुमा देंगे, या इसको अपने में शामिल कर लेंगे, फिर आपके पास हाथ मलने कराबा, कुछ भी नहीं बचेगा, धन्यवाद, सरेन गच्छामू, सरेन गच्छामू, संगं सरनं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी